राहुल गांधी को सजा होने के बावजूद हार गई मोदी सरकार। तो आपको लग रहा होगा कि ऐसा कैसे हो सकता है? मोदी सरकार यही तो चाहती थी कि राहुल गांधी पर मानहानि का केस हो, दो साल की सजा हो, और वो ही हुआ है। अगर देखा जाए तो मोदी सरकार जीत गई है, लेकिन यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि कोर्ट में भले ही बीजेपी जीत गई है, लेकिन जनता की अदालत में राहुल गांधी जीतते हुए नजर आ रहे हैं। तो कैसे इस फैसले से महाराष्ट्र की तरफ फंसती हुई नजर आ रही है भारतीय जनता पार्टी, आपको बताएँगे। लेकिन पहले आप एक पोल देखिए, ये पब्लिक पोल देखिए जो कि न्यूज़ 24 ने चलाया है। इसमें सवाल किया गया है कि सूरत कोर्ट ने राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई, सही फैसला गलत फैसला कुछ कह नहीं सकते। तो तीन ऑप्शन रखे गए हैं कि सूरत कोर्ट में जो राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई गई है वो एक सही फैसला लिया गया है, या फिर कि गलत फैसला लिया गया है, या फिर कि इस बारे में आप कुछ कह नहीं सकते हैं। तो आपको बता दें कि मात्र एक घंटे में, जब मैं ये खबर रिपोर्ट कर रही हूं तब तक के मात्र एक घंटे में पब्लिक ने बढ़ चढ़कर इस पर वोट किया है। बीस हजार से ज्यादा वोटिंग की गई है और अधिकतर का कहना है कि ये एक गलत फैसला है। जी हाँ, देखिएगा उन्नीस परसेंट सही फैसला, छिहत्तर परसेंट गलत फैसला और छह परसेंट कुछ कह नहीं सकते। वैसे तो हम कौन होते हैं कि जो कि कोर्ट के फैसले पर सवाल खड़े कर सकें, लेकिन ये फैसला ऐसे समय में निकलकर सामने आया है जब देश में लगातार बीजेपी नेता हो, सांसद हो, इस तरह की बातें करते हैं, किस तरह के भाषण देते हैं आप अच्छे से जानते हैं। उन पर तो केस तक नहीं दर्ज होता, लेकिन राहुल गांधी को सजा सुनाई जाती है और सजा सुनाई गई है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि जनता की अदालत में किस तरीके से राहुल गांधी जीतते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल छिहत्तर प्रतिशत लोगों का कहना है कि ये जो फैसला सुनाया गया है सेशन कोर्ट की तरफ से, ये गलत है, ये फैसला सही नहीं है। इसके साथ ही आपको बता दें कि पब्लिक ने एक तरफ जहां वोट किया है, वहीं बढ़ चढ़कर कमेंट्स भी किए गए हैं। देखिएगा, एक यूजर है यूथ अगेंस्ट हेट नाम के, वो लिखते हैं कि देश में एक भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ऐसा नहीं है जिस पर बीजेपी का दबाव ना हो, फिर सुप्रीम कोर्ट में ही न्याय कर सकता है। तो अब सुप्रीम कोर्ट में ही न्याय मिलेगा और सुप्रीम कोर्ट में ही न्याय मिल सकता है, इस पर भरोसा जताया है पब्लिक ने। पब्लिक का कहना है कि ऐसा कोई भी सेशन कोर्ट नहीं है जिस पर बीजेपी का दबाव काम ना करता हो। एक और यूजर है रानी राजेश, वो लिखती हैं कि दंगे भड़काना अपराध नहीं है क्योंकि मुस्कुरा कर भड़काए थे, पर एक शब्द कहना जघन्य अपराध है क्योंकि ये न्यू इंडिया है। तो ये है नए भारत की नई तस्वीर, जहाँ पर बड़े बड़े बयान दे दिए जाते हैं। देश के गद्दारों को गोली मारो, डैश डैश, किस तरीके की बयानबाजी की जाती है, वो भी मंच से खड़े होकर किस तरीके से चाकू छुरी तेज कराने के बयान दिए जाते हैं। घर में तीन तीर कमान तक रखने के आदेश पारित किए जाते हैं, इस तरीके के बयानबाजी की जाती है, तब तो कार्रवाई नहीं होती। लेकिन हाँ, अगर विपक्ष का कोई नेता है और स्पेशली अगर वो राहुल गांधी है तो किस तरीके से कार्रवाई होती है, फिलहाल आप देख सकते हैं। इसी पर रानी राजेश का कहना है कि नए भारत की नई तस्वीर है, जहां पर एक शब्द भर अगर विपक्ष बोल दे तो कार्रवाई हो जाया करती है। इमरान शेख हैं, वो भी इसी न्यूज़ 24 पर कमेंट करते हुए लिखते हैं कि चुनावी रैलियों में दिए गए भाषणों पर मुकदमे और सजा होने लगी तो नेताओं के लिए एक अलग से जेल बनाना पड़ेगा। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जिस तरीके से गर्मी उतार देंगे, जिस तरीके से बयानबाजी की जाती है चुनाव में खड़े होकर, वो तो आप अच्छे से ही जानते हैं। अगर इन पर कार्रवाई करने बैठे तो अलग से जेल बनाना ही पड़ेगा। आगे लिखते हैं कि इमरान शेख कि राहुल गांधी ने से सरकार डरी हुई है, वो जिस तरीके से जनता के मुद्दे उठा रहे हैं, उनकी आवाज़ को दबाने के लिए ये षड्यंत्र किया जा रहा है। लेकिन ये भूल गए हैं कि वो इंदिरा का पोता है। तो राहुल गांधी डरने वाले नहीं हैं, जैसा कांग्रेस का कहना है, आप अच्छे से जानते हैं कि अडानी के मसले से भटकाने के लिए ये सब पूरा खेल किया जा रहा है। लेकिन राहुल गांधी ना डरे हैं और ना ही डरने वाले हैं और ना ही माफी मांगने वाले हैं। और उसी तरह की बातें पब्लिक भी कर रही है, जनता भी कर रही है। जनता का झुकाव आप देख सकते हैं कि किस तरीके से राहुल गांधी की तरफ लगातार बढ़ता जा रहा है। एक और ट्वीट है, एक स्पेशल ट्वीट है, ये आपको दिखाती हूँ। देखिएगा कि मुस्तकिल अंसारी हैं, ट्वीट करते हुए लिखते हैं, कमेंट करते हुए लिखते हैं इस खबर पर, जो कि सवाल किया गया है न्यूज़ 24 की तरफ से। इस पर लिखते हैं कि एक सुनियोजित तरीके से प्लानिंग के तहत राहुल जी को सजा दी गई है, क्योंकि राहुल गांधी देश के उभरते हुए एक नेता हैं जो कि मोदी जी को सीधे टक्कर दे सकते हैं और इसीलिए मोदी जी का पूरा का पूरा तंत्र राहुल गांधी को पूरी संसद से ही बर्खास्त कराना चाहता है। और इसकी असली वजह ये है। तो वजह क्या है वो आप देखिएगा। ये एक पोल है, ये भी एक पब्लिक पोल ही है जिसे सुरेश चौहान के ने चलाया था। सुरेश चौहान के आप जानते हैं कैसी खबरें चलाते हैं, कैसा काम करता है इनका चैनल सुदर्शन, वो आप जानते हैं। पब्लिक पोल में सुरेश चौहान के ने सवाल किया कि प्रधानमंत्री के रूप में 2024 के लिए आपकी पसंद क्या है। लगा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए वोट आएंगे, लेकिन इस पोल में राहुल गांधी ने नरेंद्र मोदी को पछाड़ दिया। आप देख सकते हैं 45% पर नरेंद्र मोदी हैं और राहुल गांधी बावन प्रतिशत तक पहुंच गए। तो यहाँ पर कहना है यूजर का कि जो लोकप्रियता बढ़ रही है लगातार राहुल गांधी की, इसी का डर है और इसी डर के चलते कार्रवाई की जा रही है।
फ़िलहाल यहाँ पर ऐसा लगता है कि महाराष्ट्र की तरह मोदी सरकार फंसती हुई नज़र आ रही है। जैसा कि आप जानते हैं कि महाराष्ट्र में जब से सत्ता परिवर्तन हुआ है, तब से भारतीय जनता पार्टी की हालत काफ़ी खराब दिखाई दे रही है। उपचुनावों में भी आपने देखा कि कैसा हाल हुआ, जहाँ बीजेपी इस बात से पल्ला छुड़ाने की कोशिश कर रही है कि उसने किसी तरह का कोई धोखा नहीं किया है, उद्धव ठाकरे को सिंपैथी वोट नहीं मिलने चाहिए। इस तरह से बीजेपी इसी जुगत में लगी है कि किसी तरीके से ये विश्वास उत्पन्न कर दे कि धोखा नहीं हुआ है, किसी तरह का ऑपरेशन लोटस यहाँ पर नहीं चलाया गया है। लेकिन सिंपैथी वोट लगातार उद्धव ठाकरे की तरफ़ है, पब्लिक का झुकाव उद्धव ठाकरे की तरफ़ है और महाराष्ट्र की तरह अब स्थिति पूरे देश में भी दिखाई दे रही है। देश में भी आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से राहुल गांधी को सदन में नहीं बोलने दिया, जिस तरीके से राहुल गांधी के घर पर पुलिस भेजी गई, जिस तरीके से राहुल गांधी को सजा सुनाई गई है, इससे राहुल गांधी का पब्लिक कनेक्ट और भी ज्यादा मजबूत होता जा रहा है। जहाँ भारत जोड़ो यात्रा के बाद से लगातार राहुल गांधी को आप जानते हैं कि कैसा भरपूर समर्थन मिल रहा है, कांग्रेस में रिवाइवल आया है, राहुल गांधी की इमेज में सुधार आया है। उसके बाद से ये जो भारतीय जनता पार्टी की कार्रवाई पर कार्रवाई है, ये सोने पर सुहागा काम कर रही है। कैसे राहुल गांधी की तरफ़ झुकाव होता जा रहा है, सिंपैथी बढ़ रही है, आप इस पोल से, इस पब्लिक पोल से अंदाजा लगा सकते हैं। फिलहाल अगर यही सवाल मैं आपसे करूं कि सूरत कोर्ट ने राहुल गांधी को जो दो साल की सजा सुनाई है, इस पर आपका क्या कहना है? जो भी आपका जवाब है हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस पूरी खबर पर भी आपका क्या कहना है वो भी लिखेगा। इसके साथ ही इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।